Hey guys, welcome to muskaan's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही yummy सा white sauce pasta. बहुत ये बहुत ही ज़्यादा क्रीमी क्रीमी बनता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। White sauce pasta बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है लगभग दो कटोरी pasta. सबसे पहले pasta को बॉईल कर लेंगे। इसको मैंने कुकर में डाल के लगभग एक लीटर पानी डाला है। इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा पड़ता है क्योंकि ये जो pasta है ना, बॉईल होने के बाद काफ़ी फूलता है। फिर उसके बाद उसमें नमक डाला है, थोड़ा सा ऑयल डाल के मैंने ये कुकर का ढक्कन बंद करके इसको गैस पे लगभग दो सीटी आने तक मैंने इसे बॉईल किया है। दो सीटी इसमें हाई फ्लेम पे आनी चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पे मेरे pasta बॉईल हो गए हैं, लगभग 95% तक कुक हो गए हैं। ये देखिए, इसे बहुत 100% कुक नहीं करना क्योंकि जब ये ग्रेवी में जाएगा तो वहाँ भी इसमें थोड़ी कुकिंग होगी जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा गल सकता है। तो चलिए यहाँ वेजिटेबल्स चॉप कर लेते हैं। यहाँ मैंने थोड़े से कैप्सिकम लिया है, थोड़ा सा बेबी कॉर्न लिया है और जो गार्लिक है ना उसको मैंने छोटा-छोटा चॉप कर लिया है। अनियन को इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हमें कट करना है और फिर इसको, इसको ऐसे पील करना है। तो इतने बड़े-बड़े इसमें पीसेस चाहिए होंगे अनियन के। pasta में हमेशा ऐसे ही पड़ता है। तो ये वेजिटेबल्स मेरी रेडी हैं। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें मैंने थोड़ा सा बटर डाला है। बटर के साथ साथ मैंने थोड़ा सा ऑलिव ऑयल भी डाला है जिससे कि बटर जो है ना गल एकदम से जल ना जाए। फिर उसके बाद जैसे ही बटर पिघल जाएगा उसमें मैं चॉप्ड गार्लिक डाल दूँगी। गार्लिक डालने के साथ ही मैंने इसमें सारी वेजिटेबल्स डाल दी हैं, जैसे अनियन है, कैप्सिकम, बेबी कॉर्न्स और भी आप वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। फिर इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऐड किया है। फिर इसको ऐसे सौटे करेंगे और स्टर फ्राई करेंगे। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे लगभग 50 टू 60% तक ही कुक करना है। फिर मैंने सेम पैन में थोड़ा सा ऑलिव ऑयल और ऐड किया है और थोड़ा सा बटर ऐड किया है। फिर मैंने इसमें दो चम्मच मैदा ऐड किया है। मैदे को अच्छे से इसमें बटर और ऑयल के साथ भूनना है, बहुत ज़्यादा इसे डार्क नहीं करना है, बस बहुत ही लो फ्लेम पे इसको पकाना है धीरे-धीरे। फिर जब इसमें हल्की सी खुशबू आने लग जाए उसके बाद इसमें मैंने लगभग एक गिलास तक दूध डाला है। मिल्क ऐड करने के बाद इसको स्पैचुला से स्टर करते रहेंगे क्योंकि इसमें लम्स बनने लग जाएंगे नहीं तो। फिर जैसे जैसे ये कुक होगा गाढ़ा होता चला जाएगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब इसमें मैंने लगभग एक चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चम्मच मिक्स्ड हर्ब्स और हाफ टेबल स्पून मैंने ब्लैक पेपर पाउडर डाला है इसमें। फिर इसको मिक्स करेंगे। उसके बाद जो हमने वेजिटेबल्स रेडी करी थी ना वो ऐड करेंगे। वेजिटेबल्स ऐड करने के बाद इसे थोड़ा सा चलाएंगे कुछ सेकंड तक। उसके बाद इसमें जो हमने pasta बॉईल किया था वो pasta इसमें ऐड करना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। फिर इसके बाद मैंने इसमें लगभग एक चीज़ क्यूब डाला है पूरा इसमें ग्रेट करके। यहाँ मैंने अमूल का चीज़ क्यूब यूज़ किया है, यहाँ पे मोज़रेला चीज़ नहीं यूज़ करना। ये, ये देखिए कितना अच्छा क्रीमी इसमें टेक्सचर आया है। तो बस इसे एक दो मिनट तक ऐसे कुक करना है, फिर हमारा ये pasta रेडी है।
तो गाइस ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए। Thank you, thank you for watching.